ओके, तो कंटिन्यू करते हैं topic routes of drug administrations. आगे बढ़ते हैं, एक और रूट देखते हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट रूट है, that is parenteral route. उसका नाम में ही है parenteral, means apart from enteral. So enteral या फिर ओरल रूट है, उसके अपार्ट जो रूट्स है उसे इसलिए नाम दिया गया है पार एंट्रल रूट, कि जहाँ पे हमको अब इंजेक्शंस लगता है। सो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग करना पड़ेगा इंजेक्शन से। उससे क्या होगा कि इंजेक्शन से डायरेक्टली ड्रग चला जाएगा सिस्टमिक सर्कुलेशंस में, तो उसको कोई टाइप का म्यूकोजा क्रॉस करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ओरल रूट में क्या था कि हमने ओरल रूट में दिया, स्टमक में गया या फिर इंटेस्टाइन में मेडिसिन गया, उसके बाद उसको वो म्यूकोजा क्रॉस क्रॉस करना पड़ता था और वहाँ से ड्रग अब्जॉर्ब होके फिर सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाता था। इधर कोई एंट्रल म्यूकोजा उसको क्रॉस करना नहीं है, जो वेन्स है उसमें डायरेक्टली आप इंजेक्ट कर रहे हो, तो सिस्टम में आप डायरेक्टली एक्सेस कर रहे हो, तो इसे इसे पैरेंटल रूट बोलते हैं। अब पेरेंटल में अभी अलग अलग है, ये एक एग्जांपल था, इंट्रावीनस, इंट्रामस्क्यूलर, सबक्यूटेनियस, सब अलग अलग आएंगे, हम लोग देखेंगे उसके बारे में। लेकिन एज सच पेरेंटल रूट का <clears throat> एडवांटेज क्या है कि एक तो उसका हाई बायोअवेलेबिलिटी है, क्योंकि इधर क्या है कि फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म का कोई दिक्कत नहीं है। हमने ऑलरेडी देखा हुआ है क्या फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म है, जहाँ पे लीवर में या गट वॉल में या पोर्टल सर्कुलेशन में थोड़ा बहुत जो हिस्सा है अब्जॉर्ब मेडिसिन का वो डिस्ट्रॉय हो जाता है या फिर चला जाता है। सो क्या है कि कम ड्रग पहुंचता है, तो ऐसा ओरल रूट में बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे पेरेंटल रूट में वो दिक्कत नहीं है, तो हाई बायोअवेलेबिलिटी है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, रैपिड एक्शन है, तो इमरजेंसी में हम यूज़ कर सकते हैं। For an example patient emergency situation में आएगा, अनकॉन्शियस है, तो उसको ओरल टैबलेट देंगे, काफ़ी टाइम लगेगा, उसके बाद उसका इफेक्ट आएगा। तो ये पेरेंटल इंजेक्शन ऐसे इमरजेंसी के टाइम पे बहुत काम करते हैं। जैसे पेशेंट आ गया वॉमिटिंग और अनकॉन्शियस पेशेंट आ गया, वॉमिटिंग आ गया, तो हम हमको पता है कि डायरेक्ट नीडल डाल के उसको आईवी फ्लूइड्स शुरू कर सकते हैं, तो बॉडी में से फ्लूइड लॉस हम कम कर सकते हैं। इरिटेंट और बैड टेस्ट वाली ड्रग है, specially for an example anti malarial दवाइयाँ, मलेरिया में यूज़ होने वाली दवाई ओरली लेते हैं तो बहुत इरिटेंसी करता है, वॉमिट हो जाता है, बहुत एसिडिटी करता है। सो ऐसी दवाइयाँ हम इंट्रावीनसली या पेरेंटल इंजेक्टेबल फॉर्म से दे सकते हैं, तो वो इश्यू नहीं रहता है। गैस्ट्रिक इरिटेशंस का या एसिडिटी का इसमें कोई इश्यू नहीं रहता है, और फूड ड्रग इंटरेक्शंस का भी इश्यू नहीं है, because यहाँ पे फूड खाओ ना खाओ, क्योंकि स्टमक में जाने का सवाल ही नहीं है, डायरेक्टली सिस्टम में जाता है। सो ये सब चीज़ें बच जाती है, तो ये एडवांटेज रहता है पेरेंटल रूट का। लेकिन डिसएडवांटेज क्या है, दूसरी बहुत सारी दिक्कत है इसके साथ। पहले तो इन्फेक्शन, क्योंकि आप डायरेक्टली सिस्टम को एक्सेस करते हो थ्रू नीडल, तो चांसेस है कि अगर आपने स्टरिलाइजेशन प्रॉपर नहीं रखा तो इन्फेक्शन लग जाएगा, तो इसीलिए प्रॉपर स्टरिलाइजेशन का भी बहुत ज़रूर पड़ता है।
इन्वेजिव असिस्टेंट्स रिक्वायर्ड, जो लोग को इन्वेजिव टेक्निक आता है तो वो लोग आपको यहाँ पे चाहिए, तो स्किल्ड आदमी का यहाँ पे ज़रूरत होगा, वो वो बहुत बड़ा दिक्कत है, ठीक है। फिर पेन होगा ऑब्वियसली, थोड़ा बहुत तो थोड़ा बहुत, लेकिन पेन तो होगा, ओरल टैबलेट के साथ ऐसा कुछ है नहीं। स्किल चाहिए होगा obviously. There are chances of anaphylactic reactions, कई कबार इंजेक्शंस देने के बाद पेशेंट्स थोड़ा ज़्यादा एंग्जियस होता है या फिर कुछ ऐसा रिएक्शंस आता है जिससे पेशेंट एनाफाइलेक्टिक शॉक्स में चला जाता है या डिफरेंट वाजोवेगल शॉक में भी कई बार चला जाता है। सो, ऐसा दिक्कत रहता है ये इंजेक्शंस के साथ। और ऑब्वियसली ये थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है क्योंकि इसमें स्किल आदमी है उसका फीस लगेगा, फिर उसके बाद आप जो इंजेक्शंस लाए, नीडल लाए, जो दवाई भी इसकी आती है वो महंगी आती है कंपैरेटिवली। सो ऑब्वियसली इसके इसीलिए ये रूट थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है। इस तरह का इंजेक्टेबल रूट्स या पेरेंटल रूट में डिफरेंट फॉर्मुलेशंस यूज़ किए जाते हैं। ये हमें पता है आईवी सेट है, इंट्रावीनस सेट है, जब हम कोई आईवी फ्लूइड्स चढ़ाते हैं तो ये आईवी सेट्स का यूज़ करते हैं। प्रैक्टिकल में डिटेल में देखेंगे इसके बारे में। एम्प्यूल होता है जो एक बार में यूज़ करना होता है, तोड़ के इंजेक्शन सीरिंज में भर के उसको इंजेक्ट किया जाता है। फिर आईवी इन्फ्यूजन बॉटल्स है वो यूज़ की जाती है। और फिर वायल्स होता है, ये वायल्स कई कबार उसमें ड्राई पाउडर होता है तो उसको डिसॉल्व करके उसके बाद उसमें सीरिंज में भर के उसको इंजेक्ट किया जाता है। सो डिफरेंट फॉर्मुलेशंस है पेरेंटल के, वो हम देखेंगे डिटेल में। इंपॉर्टेंट पेरेंटल रूट्स कौन कौन से हैं? जैसे हमने बताया कि पेरेंटल में सिर्फ इंट्रावीनस नहीं है, और को भी रूट है, जैसे इंट्राडर्मल रूट है जहाँ पे स्किन में इंजेक्ट किया जाता है। फिर होता है सबक्यूटेनियस रूट, तो सबक्यूटेनियस टिश्यू में यहाँ पे ड्रग को इंजेक्ट किया जाता है। फिर होता है इंट्रामस्कुलर, ऑब्वियसली मसल नाम ही है तो हमको मसल में इंजेक्ट करना है ड्रग को। और इंट्रावीनसली ये जहाँ पे हमको ड्रग को directly blood stream venous circulation में डायरेक्टली हम ब्लड स्ट्रीम में एक्सेस करते हैं। सो ये चार इंपॉर्टेंट रूट्स है। इंट्रा आर्टेरियल भी हमने ऑलरेडी दिखा हुआ है, लेकिन इंट्रा आर्टेरियल जो आएगा वो आएगा लोकल रूट्स में आएगा, क्योंकि उसमें स्पेसिफिक आर्टरीज में डाल के वहाँ पे कुछ प्रोसीजर करना होता है। सो इंट्रा आर्टेरियल रूट इसमें नहीं आता है, तो इंट्रा इसमें इंट्रा वीनस रूट आता है। तो ये चार चीज़ें यहाँ पे दिखाया गया है। जो जो ए है वो इंट्राडर्मल रूट है, यहाँ पे जो एपिडर्मिस है और डर्मिस है, जो स्किन के दो लेयर होते हैं पहले ऊपर के, तो ये डर्मिस में डाला डाला जाता है नीडल, और बहुत ही you know parallel to the skin कह सकते हैं, तो ऐसे नीडल डालते हैं ये ए में। फिर जो बी है उसमें थोड़ा पैरेलल से ऊपर हम डालते हैं, जो सबक्यूटेनियस टिश्यू में जाता है, उसका नीडल ही ऐसे बनाया जाता है, या फिर परपेंडिकुलर भी डाल सकते हैं। छोटा नीडल होता है तो क्या है कि वो सबक्यूटेनियस स्पेस में ही जाएगा। जैसे for an example insulin patient खुद भी ले सकता है, तो उसका छोटा नीडल होता है सबक्यूटेनियस टिश्यू तक ही जाएगा जहाँ पे फैट रहता है। फिर उसके बाद जो सी में दिखाया गया है वो है मसल, तो उसमें थोड़ा नीडल उसका बड़ा रहता है, तो उसको भी ऐसा परपेंडिकुलर 90 डिग्री एंगल पे ही डालते हैं, तो सीधा वो मसल में ही पहुंचता है और वहाँ पे हम ड्रग इंजेक्ट कर देते हैं। और उसके बाद आता है इंट्रावीनस, कि यहाँ पे थोड़ा स्किल आपको चाहिए होगा क्योंकि आपको वेन्स को एक्सेस करना पड़ेगा। सो वेन को एक्सेस करके उसके बाद आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि आपका जो नीडल है प्रॉपर वेन्स में ही इंट्रोड्यूस हो रहा है और पंक्चर नहीं हो रहा है। सो, ऐसे चार रूट्स होते हैं, हर एक के बारे में देखते हैं हम एडवांटेज डिसएडवांटेज। सो पहले हम इंट्रावीनस रूट से शुरू करते हैं, बहुत कॉमन है, इमरजेंसी में बहुत कॉमनली यूज़ होता है ये पेरेंटल रूट। तो क्या एडवांटेज है कि भाई मोस्ट कॉमन पेरेंटल रूट है, जो ड्रग्स ओरली नहीं ले सकते उसको हम यहाँ से दे सकते हैं। ऑब्वियसली फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म का कोई इश्यू नहीं है। Main advantage is rapid effect, बहुत क्विक एक्शन होता है इसका, क्योंकि हम देते हैं फटाफट। जैसे for an example patient diarrhoea और वॉमिटिंग का है, उसको सीवियर डायरिया वॉमिटिंग है, बॉडी में से फ्लूइड बहुत निकल गया है, तो उस टाइम पे ये आईवी फ्लूइड चढ़ाने से उसको डायरेक्टली सिस्टमिक सर्कुलेशन में उसका फ्लूइड चला जाएगा। लो ब्लड प्रेशर वाला पेशेंट है, उसको डायरेक्टली आपने ये ड्रिप शुरू कर दिया तो डायरेक्टली उस उसका ब्लड प्रेशर फिर नॉर्मल होने लगेगा। तो बहुत क्विक एक्शन आता है। और दूसरा चीज़ कंट्रोल, हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, उसका रेट कंट्रोल करना होता है, कितना फास्ट हमको डालना है उसको। अगर फ्लूइड बहुत कम हो गया है, ब्लड प्रेशर बहुत लो हो गया है, तो उसको ज़्यादा फास्ट हम डाल सकते हैं। नॉर्मल है तो उसके बाद फिर हम नॉर्मल कर सकते हैं। तो कंट्रोल भी बहुत ईजी है, राइट। और लार्जर क्वांटिटीज़ भी डाल सकते हैं comparatively pain comparative to pain free. पहले ऑब्वियसली थोड़ा पेन होगा, इंजेक्टिव थोड़ा बहुत चीटी काटे जाता, लेकिन उसके बाद अगर हम एक लीटर दो लीटर जितना फ्लूइड भी हमको डालना है बॉडी के अंदर तो भी हम इंजेक्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत एडवांटेजेस और लाइफ सेविंग चीज़ रहता है। सो बहुत इंपॉर्टेंट रूट है इमरजेंसी में और हंड्रेड परसेंट बायोअवेलेबिलिटी है। यहाँ पे कोई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म का दिक्कत नहीं है, डायरेक्टली सिस्टम में ही फ्लूइड पहुँचता है। तो ये उसके एडवांटेज हो गए। डिसएडवांटेज क्या है कि ऑब्वियसली हमने जो देखा as in general parenteral route के वो तो सब डिसएडवांटेज है ही। आ, जो लेकिन मेजर डिसएडवांटेज एक बार आपने इंजेक्ट कर दिया तो ये आप रिकॉल नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपने ओरल रूट से कोई टैबलेट दे दिया तो देर आर चांसेस कि इमेसिस उसको वॉमिटिंग वॉमिटिंग करवा दीजिए या फिर कोई ऐसी दवा दे दीजिए जिससे उसका अब्जॉर्प्शन अटक जाए, तो ये सब पॉसिबल है। यहाँ पे एक बार आपने सिस्टम के अंदर इंजेक्ट कर दिया फिर वो अंदर बॉडी में चला गया, तो इसका ज़रूरत ऑल्दो कम पड़ता है, लेकिन फिर भी इस डिसएडवांटेज कह सकते हैं। कई कबार ये इंजेक्शन से हीमोलाइसिस और दूसरी एडवर्स ड्रग रिएक्शंस भी हो सकता है अगर आप फास्टर डिलीवरी करते हैं और हाई कॉन्सेंट्रेशन में ड्रग को डालते हैं तो। और ये कई बार प्लाज्मा और जो वाइटल ऑर्गन्स है, हार्ट और ब्रेन, उसको भी अफेक्ट करता है। सो यहाँ पे आपको रेट का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। अगर बहुत फास्ट हो गया, बहुत हाई कॉन्सेंट्रेशन में आपको दे दिया तो चांसेस है कि आपको साइड इफेक्ट्स या एडवर्स ड्रग रिएक्शंस इससे दिखे और वो आपको फिर मैनेज करना आना चाहिए होता है। कई कबार ब्लड का लाइसिस भी हो जाता है आरबीसी का, हीमोलिसिस बोलते हैं उसको। ये मोस्ट कॉमन है। Thrombophlebitis of vein and necrosis of adjoining tissue if extravasation occur. तो क्या है कि कई बार ये जो अंदर आईवी लाइन हम रखते हैं कैन्यूला, तो वो उससे क्या होता है कि जो वेन्स में आजू बाजू इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसे बोलते हैं हम थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस। सो उससे हमें पता है ना, दो दिन के बाद हमको पेन करने लगता है फिर वहाँ पे, तो उसे थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस बोलते हैं। तो वो बहुत कॉमन है, इससे होता है। और अगर कोई ड्रग है, कुछ ड्रग्स ऐसी होती है कि वेन से बाहर नहीं निकलनी चाहिए, तो आपको बहुत एक्यूरेट रहना पड़ता है कि वेन के अंदर ही जाए। अगर काउंटर पंक्चर हो गया और वेन्स के बाहर निकल गई वो दवा, तो फिर आजू बाजू का जो भी टिश्यू है उसको वो नेक्रोसिस कर देगा, डैमेज कर देगा। तो उस टाइप की दवाइयाँ देने में बहुत ध्यान रखना पड़ता है, आपको बहुत स्किल चाहिए होता है। और कभी कभार एयर एम्बोलिज्म भी होता है। आपने देखा होगा कि इंजेक्शन्स में से एयर निकालते हैं, मूवीज़ में भी आपने देखा होगा। तो वो क्या होता है कि एयर निकालते हैं। एयर निकालने से क्या होगा, अगर एयर अंदर चला गया बॉडी के अंदर, तो वो जो एयर ब्लॉक कर देगा काफ़ी काफ़ी आर्टरीज को, फिर तो उससे पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। जैसे लंग्स में अगर कोई आर्टरीज को ब्लॉक कर दिया तो बहुत इमरजेंसी सिचुएशन हो जाएगा, पेशेंट मर भी सकता है, तो उसे एयर एम्बोलिज्म बोलते हैं, तो उसका रिस्क भी रहता है। तो, तो intravenous route में जो ड्रग दी जाती है वो दो तरह से दी जाती है। एक तो उसे बोलते हैं बोलस और दूसरा बोलते हैं इन्फ्यूजन। अब बोलस क्या होता है? बोलस मीन्स के एक ही टाइम पे पूरा ड्रग दे देने का, उसे बोलते हैं बोनस। तो लमसम ड्रग they the of amount of drug is injected. तो फॉर एन एग्जाम्पल दस एम एल है तो दस एम एल या पाँच एम एल पूरा एक झटके पे ही दे दिया पूरा सिस्टम में, तो उसे बोलते हैं बोलस इंजेक्शन। और या फिर स्लोली ओवर द टाइम दिया, जैसे हमने इन्फ्यूजन एक बॉटल चढ़ाया और उसको over the period of six hours धीरे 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 ख़त्म किया, तो वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है बॉटल, या दो घंटे तक ख़त्म हो रहा है, तो उसे बोलते हैं हम इन्फ्यूजन। सो इंट्रावीनसली भी हम ये दो तरह के से ड्रग इंजेक्ट कर सकते हैं। दूसरा फिर पेरेंटल रूट में ही है, we are in parenteral route. तो पेरेंटल रूट में दूसरा इंजेक्शन है दैट इज इंट्रामस्कुलर. ये भी बहुत कॉमन इंजेक्शन है, ऑब्वियसली हमको मसल में देना है, स्पेशली लार्ज मसल में हम देते हैं, तो इसीलिए हम प्रीफर करते हैं मोस्टली ग्लूटियस मैक्सिमस ही प्रीफर करते हैं। और डेल्टोइड, ट्राइसेप्स या रेक्टस फिमोरिस में भी कई कबार दिया जाता है, लेकिन मोस्ट कॉमनली यूज दो ही है कि डेल्टोइड और ग्लूटियस मैक्सिमस का मैक्सिमम यूज किया जाता है। यहाँ पे डेपो प्रिपरेशंस भी दी जाती है। डेपो प्रिपरेशंस के बारे में हम देखेंगे। डेपो प्रिपरेशंस में क्या होता है कि एक ड्रग होता है डेपो, मीन्स कि उसको एक, एक ड्रग को पर्टिकुलर अमाउंट में इंजेक्ट कर दिया आपने, फॉर एन एग्जांपल मसल में इंजेक्ट कर दिया। फिर क्या होता है कि मसल्स में से धीरे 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 वो सिस्टमिक सर्कुलेशन में दवाई रिलीज होती है, होती है, होती है over the period of time of two months three months. तो दो तीन महीने तक आपको दवाई लेने का ज़रूरत नहीं है। एक ही बार आपने इंजेक्शन रखा, दो तीन महीने तक आपको दवाई नहीं लेना है। वो मसल्स में एक बार आपने डेपो बना दिया, वहाँ से रिलीज होता रहेगा, होता रहेगा सिस्टमिक सर्कुलेशन में और उसका काम करता रहेगा। सो उसे डेपो प्रिपरेशंस बोलते हैं।
इंट्रामस्कुलर का एडवांटेज क्या रहता है कि अब्जॉर्प्शन अच्छा रहता है उसका, क्योंकि मसल में भी ब्लड सप्लाई अच्छा रहता है, सो अब्जॉर्प्शन यूनिफॉर्म आप कह सकते हैं, उसका इफेक्ट आ जाएगा। फॉर एन एग्जांपल किसी को बहुत पेन होता है, किडनी स्टोन का पेन होता है, तो हम लोग उसको मसल में इंजेक्शंस दे देते हैं, तो ग्लूटियस मैक्सिमस में, तो थोड़े with in five minutes ten minutes में धीरे धीरे अब्जॉर्प्शन होके उसका इफेक्ट आने लगता है। फिर है रैपिड ऑनसेट ऑफ एक्शंस, उसका एज मैंने सजेस्ट किया कि आपको कंपैरेटिवली रैपिड एक्शंस मिल जाएगा, ओरल से तो काफ़ी रैपिड मिल जाएगा, कई कबार माइल्ड इरिटेंसी थोड़ा बहुत रहता है उससे।